दोस्तों, आज हम आप लोगों से डिस्कस करेंगे बौद्ध धर्म के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि सभी एग्जाम में आते हैं। वो चाहे UPPCS हो या बीपीएससी हो या कोई भी वन डे एग्जाम हो, इससे क्वेश्चन आता ही आता है। तो let we have to start. First question, Gautam Buddha का जन्म स्थान क्या था? A Kushinagar, B Sarnath, C Bodh Gaya या फिर लुम्बिनी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? लुम्बिनी में। भगवान गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? ए 563 ईसा पूर्व में, बी 558 ईसा पूर्व में, सी 561 ईसा पूर्व में या फिर डी 544 ईसा पूर्व में। आंसर इसका क्या हो जाएगा? 563 ईसा पूर्व में। भगवान बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? जात्रिका वंश से, मौर्य वंश से, शाक्य वंश से या फिर कुरु वंश से। इसका आंसर क्या हो जाएगा? भगवान बुद्ध शाक्य वंश से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध का क्या अर्थ होता है? बुद्ध का अर्थ क्या होता है? ज्ञान प्राप्त, धर्म प्रचारक, प्रतिभाशाली या फिर शक्तिशाली। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ज्ञान प्राप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? वाराणसी में, सारनाथ में, कुशीनगर में या फिर गया में। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी गया। गया को हम लोग बोध गया भी बोलते हैं। बोध गया कहाँ पर स्थित है? पश्चिम बंगाल में है, उड़ीसा में है, बिहार में है या फिर असम में है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी बिहार में है। बोध गया बिहार में स्थित है। भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म संदेश कहाँ पर दिया था? राजगृह में, पाटलिपुत्र में, गया में या फिर सारनाथ में। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सारनाथ में। भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम संदेश सारनाथ में दिया था। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। जो भगवान बुद्ध ने अपना सारनाथ में प्रथम प्रवचन दिया था उसे हम लोग क्या बोलते हैं? महाभिनिष्क्रमण, महापरिनिर्वाण, महामस्तकाभिषेक या फिर धर्मचक्र परिवर्तन। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी धर्मचक्र प्रवर्तन। किस भाषा का ज्यादा प्रयोग बौद्धवाद प्रचार के लिए किया गया है? भगवान बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए किस भाषा का प्रयोग सबसे ज्यादा किया गया है? संस्कृत का, प्राकृत का, पाली का या फिर शौरसेनी का। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी पाली का सबसे ज़्यादा इसका यूज किया, सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? जो इनिशियल बौद्ध धर्म ग्रंथ थे उनकी रचना किसमें की गई थी? प्राकृत पाठ में, पाली में, संस्कृत में या फिर चित्रलेखीय पाठ में? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, पाली पाठ में। निम्न में से कौन सा एक भारत में उत्पन्न सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है? निम्न में से कौन सा भारत में उत्पन्न सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है? दिव्य वंदना, दोहा कोसा, वज्रछेदिका या फिर वाम सात पाक्सिनी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? वाम सात पाक्सिनी। निम्न में से बौद्धों का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? उपनिषद, वेद, त्रिपिटक या फिर जातक। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, त्रिपिटक। बुद्ध के गृह गृह त्याग गृह त्याग का क्या प्रतीक है? घोड़ा, हाथी, बैल या फिर भेड़। तो भगवान बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक घोड़ा है। इसका आंसर ए हो जाएगा। बौद्ध धर्म में बुल, बैल का संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किस घटना से संबंधित है? जो भगवान बुद्ध के जीवन में बैल का संबंध उनकी किस घटना को दर्शाता है? जन्म को, महाविभिष्णक्रमण को, प्रबोध को या फिर महापरिनिर्वाण को? इसका आंसर क्या हो जाएगा? जन्म को दर्शाता है। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया गया है? मतलब भगवान गौतम बुद्ध का जो जन्म स्थान है उसकी जानकारी हमें किस किसके थ्रू प्राप्त होती है, किसके द्वारा प्राप्त होती है? अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ से, मूर्तियों से, पीपल वृक्ष से या फिर बौद्ध मठ से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ से। गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? सारनाथ में, कपिलवस्तु में, वैशाली में या फिर गया में? इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, वैशाली में भगवान बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना की गई थी। त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है, किसका धार्मिक ग्रंथ है? जैनों का है, बौद्धों का है, सिखों का है या फिर हिंदुओं का है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, बौद्धों का है। निम्न में से किस नगर में प्रथम बौद्ध सभा का आयोजन किया गया था? प्रथम बौद्ध सभा का आयोजन किस नगर में किया गया था? कहाँ पे किया गया था? नालंदा में, गया में, राजगृह में या फिर बोध गया में? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? राजगृह में। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? जो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी, वो कहाँ हुई थी? वत्स में, पाटलिपुत्र में, कौशाम्बी में या फिर कश्मीर में? इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, पाटलिपुत्र में हुई थी।
किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीत को संरक्षण प्रदान किया गया था? जो तीसरी बौद्ध काउंसिल थी, तीसरी बौद्ध संगीत थी, किसके द्वारा इसको संरक्षण प्रदान किया गया था? कनिष्क, अशोक, महाकश्यप या फिर उपाली? इसका आंसर क्या हो जाएगा? अशोक के द्वारा। कनिष्क शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति किस नगर में आयोजित की गई थी? मगध में, पाटलिपुत्र में, कुंडलवन कश्मीर में या फिर राजगृह में? इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, कुंडलवन कश्मीर में। कन, कश्मीर में कनिष्क शासनकाल में जो बौद्ध संगीत आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? पार्श्व ने, नागार्जुन ने, शूद्रक ने या फिर वासुमित्र ने? इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, वासुमित्र ने किया था। पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसने किया था? अशोक ने, कनिष्क ने, हर्ष ने या फिर बिंदुसार ने? इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, पांचवी बौद्ध संगीत का बौद्ध परिषद का आयोजन हर्ष ने किया था। गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्न में से कौन था? आनंद, सारिपुत्र, मोग्गलान या फिर सुभद्र? इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, सुभद्र को, सुभद्र जो है अंतिम व्यक्ति था जिसने भगवान बुद्ध से दीक्षा प्राप्त किया था। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? श्रावस्ती में, वैशाली में, कुशीनगर में या फिर सारनाथ में? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी, कुशीनगर में। तो आज की ये टॉप 25 क्वेश्चन है। Thank you for watching lecture, thank you again.